नाश्ता बनाते वक्त यही ख्याल आता है कि कोई ऐसी रेसिपी हो जो फटाक से बन जाए और स्वाद में भी बहुत टेस्टी हो। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सूजी का उत्तपम। इसे बनाना बहुत आसान है और ये खाने में भी बहुत मज़ेदार है। तो चलिए आज की बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। सूजी का उत्तपम बनाने के लिए एक बर्तन में हम एक कप सूजी डाल देंगे। फिर हम इसमें आधा कप दही डाल देंगे और इसमें आधा कप पानी डाल देंगे। तो एक कप सूजी के लिए आधा कप दही और आधा कप पानी मिलाएँ। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे और इसके बाद इसे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे ताकि सूजी जो है वो पानी को एब्जॉर्ब करके थोड़ी सी फूल जाए। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसे ढक के पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे। एक बाउल में हम प्याज डाल देंगे, टमाटर डाल देंगे, शिमला मिर्च डाल देंगे, हरी मिर्च डाल देंगे, हरा धनिया डाल देंगे। आप इसमें अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं। अब हम इन सबको अच्छी तरह मिला देंगे। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं। तो जो सूजी जो हमने फूलने के लिए रखी थी तो वो पहले से ज़्यादा फूल गई है। तो हम इसे थोड़ा सा पतला कर लेंगे, मतलब ये बहुत थिक है। तो हम इसमें एक चौथाई कप से थोड़ा कम पानी डाल देंगे और इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिन कर लेंगे। जैसे इडली या डोसा का बैटर होता है वैसे ही हम इसका बैटर बना लेंगे। और इसके बाद इसमें हम एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और इसमें आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च को भी डाल सकते हैं। इसे हम अच्छी तरह मिला देंगे और अब हम इसमें लास्ट में डालेंगे सोडा। सोडा डालने से जो हम उत्तपम बनाएंगे वो फूला फूला बनेगा। तो यहाँ पे हम इसमें आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा या उसकी जगह इनो का इस्तेमाल करेंगे। मिला दें इन सबको अच्छे से। अब हम चलते हैं तवे की तरफ। तो गैस ऑन करके तवे पर हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। इसके बाद जैसे ही तवा हल्का सा गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे ये बैटर। तो बैटर जो है वो आप सेंटर में डाल दें। अब इसके ऊपर हम अपनी पसंद की सब्जियां डाल देंगे और इसे थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि सब्जियां जो हैं वो निकले नहीं। इसे हमें धीमी आंच पर पकाना है क्योंकि बेस जो है वो जल्दी से पक जाता है, ऊपर की जो लेयर है वो नहीं पकेगी। तो किनारों पर हल्का सा ऑयल लगा देंगे। अब हम हल्के हाथों से तवे को थोड़ा तिरछा करके इसे पलट लेंगे। थोड़ा सा तेल वापस लगाएं ताकि जो बेस है वो अच्छे से पक जाए। एक उत्तपम को बनाने में आपको दो से तीन मिनट का समय लगेगा। तो अब मैं इसे वापस पलट देती हूँ। ये देखिए दोनों साइड से अच्छे से पक गया है, इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। सेम प्रोसेस से हम दूसरा उत्तपम भी बना लेंगे। अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो सर्व करने के लिए आप इसे ऐसे ही खाएं या फिर टोमेटो केचप या ग्रीन चिली सॉस के साथ सर्व करें। ये दिखने में भी बहुत अच्छा लगता है और इसे बनाना बहुत आसान है। तो आप भी इस सूजी के टेस्टी नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें।